हेलो गाइस, आज का हमारा विषय है हड़प्पा सभ्यता और आज हम हड़प्पा सभ्यता से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जो कि अक्सर एग्जाम्स में आते हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय रहा है सरकारी नौकरी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो पहला क्वेश्चन है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति क्या थी? ऑप्शन ए उचित समतावादी, बी दास श्रमिक आधारित, सी वर्ण आधारित या डी जाति आधारित। तो हम जानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता में हमें बहुत सारे परंपराओं और प्रथाओं की पृष्ठभूमि देखने को मिलता है और समाज में किसी भी प्रकार का अंतः संघर्ष के चिन्ह हमें प्राप्त नहीं होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का जो सामाजिक पद्धति था वो उचित समतावादी है। तो इसका आंसर हुआ ऑप्शन ए उचित समतावादी। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, हड़प्पा की सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? ऑप्शन ए उन्हें अश्वमेध यज्ञ की जानकारी थी। ऑप्शन बी गाय उनके लिए पवित्र थी। ऑप्शन सी उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया। ऑप्शन डी उनकी संस्कृति सामान्यतः स्थिर नहीं थी। तो देखते हैं यहाँ पे कुछ ऑप्शन तो ऐसे हैं जो हमें पहले से ही पता है, जैसे अश्वमेध यज्ञ की बात करें तो इसका जिक्र हमें रामायण में काफ़ी अच्छे से मिलता है। अश्वमेध यज्ञ के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। अश्वमेध यज्ञ का यज्ञ होता है, इसके अंदर क्या होता है, अगर कोई राजा अपने आप को बहुत ज़्यादा प्रतापी और शक्तिशाली समझता है, उसे लगता है कि मैं किसी भी राजा से युद्ध मोल ले सकता हूँ और उसे हरा सकता हूँ, बहुत मैं ताकतवर हूँ, तो अपने राज्य को फैलाने के लिए एक यज्ञ करता है और इस यज्ञ के दौरान वो एक स्वतंत्र घोड़े को छोड़ता है। अब वो घोड़े की मर्जी पर डिपेंड है, घोड़ा कहीं भी जा सकता है, उसके पीछे कुछ सैनिक होते हैं। घोड़ा जिस राज्य से गुजरेगा वो राज्य राजा के अधीन हो जाएगा। अब बदले में उस राजा पे डिपेंड करता है, वो राजा या तो उस राज्य की अधीनता स्वीकार कर ले या तो फिर अगर वो नहीं स्वीकार करता तो उस राजा के साथ युद्ध की चुनौती को स्वीकार करें। अब वो घोड़े को पकड़ करके उस राजा के साथ युद्ध कर सकता है, फिर उस राजा के साथ युद्ध होगा और फिर जो जीतेगा जीत उसकी मानी जाएगी। और अगर वो घोड़ा घूम फिर करके वापस आ गया तो उसके बाद उस घोड़े को वापस आने का वो यज्ञ मतलब कंप्लीट हो जाता है। तो हड़प्पा सभ्यता के लोगों को इस यज्ञ के बारे में तो जानकारी नहीं था। सेकंड ऑप्शन की बात करते हैं, गाय उनके लिए पवित्र थी। तो हड़प्पा सभ्यता से हमें जितने भी एविडेंस मिले हैं उससे साफ क्लियर होता है कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों को गाय के बारे में जानकारी था ही नहीं। अब बात करते हैं ऑप्शन सी की, उन्हें पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया। तो अगर हम हड़प्पा सभ्यता के धार्मिक जीवन को देखें तो हमें दो दो चीज़ों का हमें काफ़ी ज़्यादा एविडेंस मिलता है। एक तो ये मिलता है कि वो मातृ देवी की पूजा किया करते थे। एक स्त्री की हमें इमेज मिला जिसके गर्भ से आ, उसके गर्भ से पौधा निकलता हुआ दिखाया गया है। तो ऐसा माना जाता है कि वो मातृ देवी का पूजा किया करते थे। इसके अलावा हमें ये भी पता चलता है कि सिंधु नदी की भी पूजा करते थे, कुछ जगह से हमें इसके साक्ष्य मिले हैं। और इसके अलावा हमें एक एक मोहर मिला जिसमें पशुपति नाथ का चिन्ह हमें मिला है जिससे पता चलता है कि पशुपतिनाथ की पूजा करते थे। कई जगह पर इसको शिव का ही एक रूप माना गया पशुपतिनाथ जी को। इनके तीन सर दिखाए गए, फ्रंट से, लेफ्ट और राइट से, मे बी बैक भी हो लेकिन वो दिखा दिख तो रहा नहीं है, लेकिन तीन सर को तो कंफर्म किया गया। तो इसका आंसर हुआ ऑप्शन सी, उन्हें पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, सिंधु घाटी के घर किससे बनाए जाते थे? ऑप्शन ए ईंट से, ऑप्शन बी बांस से, ऑप्शन सी पत्थर से, ऑप्शन डी लकड़ी से। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इजी से ऐसे देख के पता चल रहा है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए ईंट से, क्योंकि हमें हड़प्पा सभ्यता में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ईंटों के साक्ष्य मिले हैं। बहुत सारे ईंट हमें मिले हैं जो एक निश्चित अनुपात में ईंट बनाए जाते थे और उसको ऐसा लगता था धूप में पका करके वो उसको ईंट का इस्तेमाल करते थे। इसके अलावा हमें हड़प्पा सभ्यता के जो नगर योजना की बात करें तो हमें विशाल स्नानागार, विशाल अन्नागार मिला है और ये सब ईंटों से ही बनाए गए हैं। और ऊपर का दुर्ग, निचले दुर्ग हमें मिले हैं, वो दुर्ग का जो बेस है वो भी ईंटों से बनाया गया ऊपर वाले दुर्ग का। तो किला वगैरह जो मिला हमें हमें मिला है वो दुर्ग, दुर्ग कहते हैं किले को, तो ये भी हमें ईंट से मिला। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए ईंट। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, सिंधु घाटी की सभ्यता के शहरों की गलियां कैसी थी? ऑप्शन ए चौड़ी और सीधी, ऑप्शन बी तंग और मैली, ऑप्शन सी फिसलन वाली, ऑप्शन डी तंग और टेढ़ी मेढ़ी। तो इसका आंसर बहुत ही इजी सा है, ऑप्शन ए चौड़ी और सीधी। क्योंकि हम देखते हैं हड़प्पा सभ्यता के जो नगर योजना की अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली ये इसी चीज़ पर बेस्ड है कि इसकी नगर योजना बहुत ही उम्दा किस्म की थी। इनके जो सड़कें थे वो चौड़ी और सीधी थी, जो हर एक सड़क एक दूसरे को 90 डिग्री के कोण पे यानी समकोण पर काटती थी, जिससे क्या था, शहर काफ़ी व्यवस्थित व्यवस्था में था। ऐसा देख के लगता था कि पहले सड़कों को बनाया गया है और फिर मकानों को बनाया गया है, क्योंकि अगर पहले मकान बना करके फिर सड़क बनाएंगे तो सड़क टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है, लेकिन सड़क को अगर पहले बना करके फिर मकान बनाया जाए तो सड़कें सीधी होती है। तो इसलिए इतिहासकार इस चीज़ को देख करके अंदाज़ा लगाते हैं कि पहले सड़कों को बनाया गया फिर मकानों को बनाया गया। यही कारण है कि इसके सड़क काफ़ी ज़्यादा सीधे सीधे हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, हड़प्पा सभ्यता के निवासी ऑप्शन ए ग्रामीण थे, ऑप्शन बी शहरी थे, ऑप्शन सी यायावर यानी खानाबदोश थे, ऑप्शन डी जनजातीय थे। तो आपको पता ही होगा हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी।
अतः यहाँ के अधिकांश निवासी शहरी थे। तो इसका आंसर हुआ ऑप्शन बी, यानी हड़प्पा सभ्यता एक शहरी सभ्यता थी। और यायावर की अगर बात करें तो यायावर लोग वो लोग होते हैं जिनका कोई निश्चित ठिकाना नहीं होता। आ, वो आज यहाँ हैं तो कल कहीं और रहेंगे, जैसा चंगेज खान के टाइम पे आपको देखने को मिला था। उसके पहले के जो लोग थे आ, वो यायावर थे, मतलब गरेड़िए टाइप के लोग जो जानवरों को चराते हैं, आज यहाँ रह लिए कल, उनका कोई निश्चित पता, पता ठिकाना नहीं होता, तो ऐसे लोगों को हम यायावर कहते हैं। तो ये तो होगा ही नहीं। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, हड़प्पा सभ्यता के निवासी शहरी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हड़प्पा के खंडर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? ऑप्शन एक Ravi, option B Jhelum, option C Beas, option D Sutlej. तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, इसके लिए कीवर्ड है हरा मौसी। हरा यानी ह से हड़प्पा और र से रावी नदी। तो हड़प्पा सभ्यता जो है वो रावी नदी के किनारे स्थित है। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, उसी से मिलता जुलता क्वेश्चन है पीछे वाले क्वेश्चन से ही। मोहनजोदड़ो के खंडहर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? Option A Ravi, option B Jhelum, option C Beas, option D Sindhu. अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था हरा मौसी, ह से हड़प्पा, र से रावी, मौसी यानी म से मोहनजोदड़ो और सी से सिंधु, यानी कि मोहनजोदड़ो जो है वो सिंधु नदी के किनारे स्थित है, तो इसलिए इसका आंसर हुआ option D Sindhu. Next question पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, हड़प्पावासी किस वस्तुओं के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? ऑप्शन ए मुद्राएं, ऑप्शन बी कांसे के औजार, ऑप्शन सी कपास, ऑप्शन डी जौ। तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि हड़प्पावासी के लोग सबसे ज़्यादा मात्रा में कपास का उत्पादन करते थे, तो इसका आंसर है ऑप्शन सी कपास। सबसे पहले कपास की खेती का जो एविडेंस है हमें हड़प्पा में ही मिलता है और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अच्छी गुणवत्ता का होता था और ये बाहर के देशों में भी एक्सपोर्ट किया जाता था, इसलिए इसको वहाँ के लोग सिंडन भी मतलब इसको सिंडन के नाम से भी जाना जाता है। इसी कारण मतलब रीज़न ये है कि यूनानी सिंधु सभ्यता को सिंडन कहने लगे थे क्योंकि वो लोग यहाँ से कपास खरीदा करते थे काफ़ी ज़्यादा मात्रा में। कपास सैंधव लोगों की मूल फसल थी, यही कारण था कि यूनानी लोग सिंधु सभ्यता को सिंडन कहने लगे थे, जो सिंधु शब्द से निकला है, क्योंकि सिंधु नदी के किनारे फैली हुई सभ्यता है तो इसको सिंधु सभ्यता कहते थे और इसलिए इसका नाम सिंडन भी पड़ गया बाद में, कपास की खेती के कारण ही। क्वेश्चन नंबर नाइन, सिंधु घाटी की खुदाई में मिले अवशेषों में तत्कालीन व्यापारिक और आर्थिक विकास के द्योतक निम्न में से कौन से हैं? ऑप्शन ए मिट्टी के बर्तन, ऑप्शन बी मुद्राएं, ऑप्शन सी नावें, ऑप्शन डी मकान। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मुद्राएं। सिंधु सभ्यता के लोगों के जीवन में व्यापार का बड़ा महत्व था। इसकी पुष्टि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल में अनाज के बड़े बड़े कोठारों के पाए जाने से ही नहीं होती, बल्कि बड़े भूभागों में ढेर सारी मिट्टी के मोहरे, एक रूपता, एक रूप लिपि और मानकीकृत मापतौल प्रणाली के अस्तित्व से भी होता है। तो यहाँ पे हमें ये सारा चीज़ मिलता है, इससे पता चलता है कि इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में मुद्राओं का इस्तेमाल होता था। हड़प्पाई लोग सिंधु सभ्यता के क्षेत्र के भीतर पत्थर, धातु, हड्डी आदि का व्यापार करते थे। ये लोग अपने तैयार माल को पड़ोसी के इलाकों में पहुंचाने के लिए नावों और बैलगाड़ियों का प्रयोग करते थे। बहुत सी हड़प्पाई मोहरें मेसोपोटामिया की खुदाई में से मिली है हमें। इससे प्रतीत होता है कि हड़प्पाई लोगों ने मेसोपोटामिया नगरों के कई प्रसाधनों का अनुकरण किया है। अतः अवशेषों की खुदाई में प्राप्त मुद्राओं से इस सभ्यता के व्यापार एवं आर्थिक गतिविधियों का पता चलता है। तो हमें पता चलता है कि ये लोग व्यापार करते थे, मुद्राओं का इस्तेमाल करते थे व्यापार में, और लंबी दूरी को सुगम बनाने के लिए ये लोग मोहरों का भी इस्तेमाल करते थे। जैसे कई बार ऐसा होता है कि मान लीजिए अगर मैंने किसी बोरे के अंदर किसी सामान को भर करके भेजा और दूसरी जगह पर जाने के बाद हो सकता है बीच रास्ते में उसको किसी ने खोल दिया हो, उसके सील को, उसके मोहर को, तो पता कैसे चलेगा कि किसी ने खोल दिया है। तो वो क्या करते थे, उसको बांधने के बाद उस पर मिट्टी का लेप लगा करके और मोहर से उस पर निशान बना देते थे, जिससे क्या होता था कि अगर वो निशान सही सलामत है तो इसका मतलब उस बोरे को खोला नहीं गया, और अगर वो टूट गया तो इसका मतलब उसको बीच में छेड़छाड़ किया गया है। तो उसको सील लगाना कहते हैं, एक तरह से सील लगाते थे। जैसे आप देखो कि रेलवे के ट्रेन जो होते हैं उसके अंदर जब सामान को रखा जाता है, अंदर आटे चावल की बोरियां जब रखी जाती है तो बाद में उसके गेट पे एक मोहर लगा दिया जाता है रेड कलर का सील, जिसको जिससे पता चलता है कि माल सुरक्षित है, जहाँ से उसके बाद फिर जो बंदा खोल रहा है उसी ने उसको खोला है सिर्फ। तो फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, हड़प्पा की सभ्यता किस युग की थी? ऑप्शन ए कांस्य युग, ऑप्शन बी नवपाषाण युग, ऑप्शन सी पुरापाषाण युग, ऑप्शन डी लौह युग। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर हम बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता की, तो हड़प्पा सभ्यता के लोगों को कांसे का नॉलेज था, का प्रयोग करते थे वो लोग, इसलिए हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युग भी कहा जाता है। नवपाषाण युग और पुरापाषाण युग की अगर हम बात करें तो ये पाषाण काल का युग है, जिसको हमने दो भागों में बांटा है, और लौह युग कहते हैं जहाँ पे लोहे की खोज की गई। तो हड़प्पा सभ्यता के लोगों को लोहे का तो कोई नॉलेज था ही नहीं, हमें लोहे का कोई भी चीज़ हड़प्पा सभ्यता से प्राप्त नहीं हुआ है, तो इसलिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए कांस्य युग। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? ऑप्शन ए व्यापार, ऑप्शन बी पशुपालन, ऑप्शन सी शिकार, ऑप्शन डी कृषि।
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी कृषि। सिंधु सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय कृषि था। कृषि के अवशेष उत्पादन मतलब जो कृषि के हमें काफ़ी ज़्यादा विशेष मतलब अवशेष मिले हैं, हमें उनके हल रेखा और हलों के निशान मिले हमें, जिससे पता चलता है कि वो एक साथ दो फसलों का भी उत्पादन करते थे। इसके अलावा हमें खेत मिले हैं जिसके साक्ष्य मिले हैं। और, और हम देखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो फसलों का उत्पादन काफ़ी ज़्यादा मात्रा में करते थे, जिससे उनकी आवश्यकता पूर्ति होने के बाद भी काफ़ी फसल बच जाया करता था एक्स्ट्रा। यही कारण था कि उन्होंने व्यापार करना शुरू किया, अपने फसल को जो बच जाता है उसको फिर वो बाहर ले जाकर के बेचना शुरू किया और ये दूसरे दूसरे शहरों में विदेशों तक भी भेजा जाता था, जिससे उनको एक्स्ट्रा लाभ मिलता था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? Option A Tamil, option B Kharosthi, option C अज्ञात, ऑप्शन डी ब्राह्मणी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी अज्ञात। सिंधु सभ्यता की जो लिपि है आज तक पढ़ी नहीं गई है। सिंधु लिपि में लगभग चौंसठ मूल चिन्ह हैं, जिसे ढाई सौ से चार सौ तक अक्षर हैं उन लिपि में, जो सेल खड़ी की आयताकार मोहरें ता, तांबे की गुट्टिकाओं आदि पर मिलते हैं, यानी सेल खड़ी के पत्थर पे हमें मिलता है, तांबे पे मिलता है। यह लिपि चित्रात्मक थी, यह लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। तो सिंधु घाटी की सभ्यता की लिपि की बात की बात करें तो ये चित्र के रूप में लिखा जाता है, धान का निशान बना हुआ है, नाव का निशान बना हुआ है, जिसको आज तक हम पढ़ नहीं पाए हैं। यही कारण है कि अगर आपने सुना होगा, हम इतिहास को तीन तरीके से पढ़ते हैं, ऐतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल, अधैतिहासिक काल, ठीक है। तो सिंधु घाटी की सभ्यता को हम अर्ध ऐतिहासिक काल में रखते हैं क्योंकि उसकी लिपि तो हमारे पास मौजूद है, लेकिन उसको हम आज तक पढ़ नहीं पाए हैं। तो इसका आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन सी अज्ञात। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? ऑप्शन एक Kalibangan, option B Harappa, option C Mohenjodaro, option D Chanhudaro. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी चौहंदड़ो। चौहंदड़ो बिना दुर्ग का एक मात्र सिंधु नगर है। यह सिंधु नदी के बाएं तट पर स्थित है। यहाँ से बड़ी मात्रा में प्रसाधन सामग्री मिली है। यह एक औद्योगिक नगर था, यानी उद्योग, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मात्रा में औद्योगिक काम होते थे। मैके ने यहाँ से मनके बनाने की कारखाना ढूंढा है, यानी मनके बनाने का जो कारखाना है वो भी हमें चौहंदड़ो में ही मिला है। कई बार एग्जाम में कारखाना कहाँ पे स्थित था, तो ये इसका आंसर है चौहंदड़ो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा था? Option A Harappa, option B Punjab, option C Mohenjodaro, option D Sindh. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए हड़प्पा। भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर हड़प्पा था। हड़प्पा की खोज 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। जब हड़प्पा का खोज किया गया था उस वक्त भारत और पाकिस्तान एक था, बंटवारा नहीं हुआ था। वर्तमान समय में हड़प्पा पाकिस्तान में जा चुका है, ये एक पाकिस्तान के एक प्रांत में स्थित है। हड़प्पा का अगर क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सिंधु सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा स्थल है, जबकि मोहनजोदड़ो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा नगर है। ये 250 हेक्टेयर में बसा था पूरा। क्वेश्चन नंबर 15, मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन कौन सा है? ऑप्शन ए विशाल स्नानागार, ऑप्शन बी धन्यागार या इसको अन्नागार कह लो, ऑप्शन सी स्तंभ हॉल या ऑप्शन डी दो मंजिला मकान। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी धन्यागार। मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार वहां पाया गया सबसे बड़ा स्मारक था। इसकी उत्तर से दक्षिण की लंबाई चौवन पॉइंट पचासी मीटर तथा पूर्व से पश्चिम की चौड़ाई बत्तीस पॉइंट नब्बे मीटर थी। मोहनजोदड़ो की धन्नागार की बात करें यानी अन्नागार, तो पैंतालीस पॉइंट बहत्तर मीटर तक लंबा था तथा बाईस पॉइंट छियासी मीटर चौड़ा था, जो कि वहाँ का सबसे बड़ा भवन था। तो इसलिए इसका राइट आंसर हुआ ऑप्शन बी धन्नागार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 16, पुरालेख विद्या का अभिप्राय है। ऑप्शन ए सिक्कों का अध्ययन करना, ऑप्शन बी शिलालेखों का अध्ययन करना, ऑप्शन सी महाकाव्यों का अध्ययन करना या ऑप्शन डी भूगोल का अध्ययन करना। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी पुरालेख विद्या का अभिप्राय शिलालेख का अध्ययन करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17, अपवाह तंत्र का निर्माण सबसे पहले निम्नलिखित में से किस सभ्यता के लोग, लोगों ने किया था? ऑप्शन ए मिस्री सभ्यता के लोगों ने, ऑप्शन बी सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने, ऑप्शन सी चीनी सभ्यता के लोगों ने या ऑप्शन डी मेसोपोटामिया सभ्यता के लोगों ने। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने सबसे पहले अपवाह तंत्र का निर्माण किया था। अपवाह तंत्र का सर्वप्रथम निर्माण सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने किया था, क्योंकि उनको इसके बारे में नॉलेज हो गया था।
क्वेश्चन नंबर 18, पैमाने की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई? Option A Kalibangan, option B Harappa, option C Chanhudaro, option D Lothal. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी लोथल। माप तौल से संबंधित साक्ष्य मोहनजोदड़ो और लोथल से प्राप्त हुए हैं। क्योंकि मोहनजोदड़ो ऑप्शन में है नहीं तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होता है। लोथल से हमें हाथी दांत का बना मापक मिला है। यहाँ से गोदीबाड़ा का भी साक्ष्य मिला है हमें, यानी डक यार्ड कह सकते हैं, डॉक यार्ड कह सकते हैं, जहाँ पे नाव वगैरह में सामान को लोडिंग अनलोडिंग किया जाता है, तो इसका भी हमें एविडेंस मिला है। और इनको माप तौल का काफ़ी अच्छा नॉलेज था और ये हमें दो चार छः के पेयर में हमें मिले हैं मापक के जो पैमाने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। निम्नलिखित में से किस द्रव्य का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? Option A terracotta, option B Kansa, option C तांबा या ऑप्शन डी लोहा। क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट किया गया है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से सेलखड़ी का प्रयोग किया गया है। इसके अतिरिक्त मिट्टी, चर्ट, गोमेद आदि का भी प्रयोग किया जाता है और यहाँ पर ऑप्शन में सेलखड़ी है नहीं। मिट्टी से बनी आकृतियों को हम टेराकोटा कहते हैं। जो मिट्टी की आकृति होती है उसको टेराकोटा कहा जाता है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो इसका आंसर हुआ ऑप्शन ए टेराकोटा, क्योंकि मिट्टी के भी आ, सिक्के बनाए जाते थे और उसे पका करके और बनाया जाता था, इसलिए इसको हम टेराकोटा भी कहते हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर हुआ option A terracotta. Question number twenty, Sindhu घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना निम्नलिखित में से किसकी मूर्ति थी? Option A Nataraj, option B नृत्य करती हुई बालिका, ऑप्शन सी बुद्ध या ऑप्शन डी नरसिम्हा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी नृत्य करती हुई बालिका। सिंधु घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना नृत्य करती हुई बालिका की मूर्ति है जो कांसे से निर्मित है और यह मूर्ति हमें कहाँ से मिली? मोहनजोदड़ो से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, देवी माता की पूजा संबंधित थी? ऑप्शन ए आर्य सभ्यता के साथ, ऑप्शन बी भूमध्य सागरीय सभ्यता के साथ, ऑप्शन सी सिंधु घाटी सभ्यता के साथ या ऑप्शन डी उत्तर वैदिक सभ्यता के साथ।
तो जैसा कि आपको पता है, देवी माता का, मातृ देवी का पूजा सिंधु घाटी सभ्यता एक विशिष्ट लक्षण था। वो मातृ देवी की पूजा करते थे देवी माता के रूप में। क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाने के लिए मातृ देवी की जगह पर देवी माता वर्ड यूज़ किया गया, तो आप लोग घूमिएगा नहीं। पुरातात्विक साक्ष्यों ने, पुरातात्विक साक्ष्यों से हमें प्राप्त हुआ है कि मातृ देवी की मणमूर्तियों से इसकी के बारे में हमें ज्ञात होता है, क्योंकि हमें कुछ मणमूर्तियाँ मिली मातृ देवी के, जिसके स्त्री के गर्भ से पौधा निकलता हुआ दिखाया गया, जो कि मैंने आपको पहले क्वेश्चन में भी बताया था। तो इसका राइट आंसर हुआ इस हिसाब से ऑप्शन सी, सिंधु घाटी सभ्यता के साथ। क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा संस्कृति के अध्ययन के साथ संबंध नहीं है? Option A Charles Messene, option B Cunningham, option C M Wheeler, option D P S Vats. Harappa संस्कृति के अध्ययन के साथ चार्ल्स मैसेने, कनिंघम और मार्टिन व्हीलर जुड़े थे। पी एस वत्स का इससे कोई संबंध ना था, नहीं था, और बल्कि माधव स्वरूप वत्स द्वारा हड़प्पा का अध्ययन किया गया था। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ? Option D P S Vats. Question number 23, Kalibangan किस प्रदेश में विद्यमान है? Option A Uttar Pradesh, option B Sindh, option C Rajasthan, option D Gujarat. तो जैसा कि आपको पता है कालीबंगा का मतलब होता है काले रंग की चूड़ियां। कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के बाएं किनारे पर स्थित है और ये सैंधव सभ्यता का एक महत्वपूर्ण स्थल है। कालीबंगा के लोग एक ही खेत में दो फसल उगाना जानते थे और यहाँ पर काफ़ी भूकंप आने के भी हमें साक्ष्य मिले हैं। तो इसका राइट आंसर हुआ option C Rajasthan. Next question है क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? Option A sir John Marshall, option B R D Banerjee, option C A Cunningham, option D Dayaram Sahni. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी दयाराम साहनी। क्योंकि हड़प्पा सभ्यता के टीले सर्वप्रथम उल्लेख, इनके टीले का सर्वप्रथम उल्लेख 1826 ईस्वी में चार्ल्स मैसेने ने किया था और 1912 ईस्वी में जे एफ फ्लीट ने यहाँ से प्राप्त की गई सामग्रियों पर रॉयल एशियाटिक सोसाइटी द्वारा प्रकाशित पत्रिका में एक लेख प्रकाशित किया था इसके बारे में। और जनरल कनिंघम ने अठारह सौ तिरपन तथा अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में इसका सर्वेक्षण कर कुछ पुरावस्तुएं प्राप्त की थी। कनिंघम एक फ्लीट हड़प्पा के पुरातात्विक महत्व का सही सही मूल्यांकन करने में असमर्थ रहे और फिर 1921 से 22 ईस्वी में सर जॉन मार्शल के निर्देशन में दयाराम साहनी ने पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में तत्कालीन मा, मांगट गोमरी संप्रति शाहीवाल जिले में स्थित हड़प्पा सभ्यता के पुरातात्विक महत्व को उजागर किया और सबसे पहले इन्होंने इसके बारे में खोजा, सही जानकारी उपलब्ध कराई। तो इसलिए ये क्रेडिट जाता है दयाराम साहनी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? Option A 1935, option B 1942, option C 1901, option D 1922। तो ये पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि हड़प्पा सभ्यता की खोज सबसे पहले 1922 में दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। वैसे तो इसका खोज 1921 से 1922 के बीच हुआ था, तो हम इसको 1921 में भी कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर काम 1922 में हुआ था, इसलिए 1922 हम इसको कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर बंदरगाह कौन सा था? तो इसका जो पत्तन है नगर बंदरगाह, जहाँ पे शिप को लोड किया जाता था, अनलोड किया जाता था, यानी कि समुद्री जहाज़ जहाँ पे होते थे, डोयाक, वो कौन सा था? तो option A Kalibangan, option B Lothal, option C Ropar, option D Mohenjodaro. अभी तो थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन आया था जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि लोथल में इसका बंदरगाह हमें मिला है, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी लोथल। थोड़ा सा मैं इसके बारे में आपको बता देता हूँ। लोथल अहमदाबाद गुजरात जिले में सरगवल नामक ग्राम के समीप स्थित है। 1955 तथा उन्नीस सौ बासठ के मध्य यहाँ एस आर राव के निर्देशन में खुदाई की गई, जहाँ दो मील के घेरे में बसे हुए एक नगर के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यह छह खंडों में विभक्त था। यहाँ ऊंचे चबूतरे, रक्षा, प्राचीर सड़क तथा मकानों के अवशेष मिले हैं। यहाँ की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि पक्की ईंटों का बना हुआ विशाल आकार 214 बाय 36 मीटर का एक घेरा है, जिसे राव महादेव जिसे राव महोदय ने जहाजों की गोदी बताया है। इस प्रकार लोथल एक पत्तन नगर था। यह भोगवा नदी के किनारे स्थित था। लोथल में दो भिन्न भिन्न टीले नहीं मिलते, पूरी पूरी बस्ती एक ही दीवार से घिरी थी। तो अलग अलग हमें टीले नहीं मिलते, एक ही दीवार से पूरी बस्ती को घेरा गया था। जबकि बाकी शहरों की हम बात करें तो हमें एक ऊपर का दुर्ग मिलता है, एक निचला दुर्ग मिलता है, ठीक है, जिसको अलग अलग बाउंड्री किया गया है। जबकि ऐसा लोथल में हमें नहीं मिला, पूरा एक ही बाउंड्री के अंदर हमें मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोथल नामक स्थान पर निम्नलिखित सभ्यताओं में से किसका जहाजी मालघाट था? ऑप्शन ए सिंधु घाटी, ऑप्शन बी मेसोपोटामियाई, ऑप्शन सी मिस्री या ऑप्शन डी फारसी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सिंधु घाटी, क्योंकि लोथल नामक स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता का जहाजी मालघाट था, जो कि पिछले क्वेश्चन में हम डिस्कस कर चुके हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ? सिंधु घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, सिंधु सभ्यता के टेराकोटा में निम्नलिखित में से कौन सा पालतू जानवर विद्यमान नहीं था? ऑप्शन ए भैंस, ऑप्शन बी भेड़, ऑप्शन सी गाय, ऑप्शन डी सुअर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी गाय।
मैं आपको शुरू से बताता आ रहा हूँ बार बार, सिंधु सभ्यता के लोगों को गाय के बारे में कोई नॉलेज नहीं था, हमें गाय का कोई भी एविडेंस नहीं मिला है किसी भी किस्म का, हमें गाय का खिलौना वगैरह या टेराकोटा या मिट्टी का कोई भी हमें उसका टॉय टाइप का कुछ भी नहीं मिला है गाय का। तो इसका मतलब यह है कि उन्हें गाय का नॉलेज बिल्कुल ही नहीं था। सिंधु सभ्यता के टेराकोटा यानी मिट्टी से, टेराकोटा का मतलब है मिट्टी से बनी हुई आकृति को कहते हैं, जो मैं पहले बता चुका हूँ। गाय की आकृति का कोई साक्ष्य मौजूद नहीं है। और और बाकी जानवरों की बात करें तो सबके साक्ष्य हमें मिले हैं, मिट्टी के खिलौने मिले हैं हमें, भेड़ के, भैंस के, सुअर के, लेकिन गाय का नहीं मिला। तो इसलिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी गाय। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 29। सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? ऑप्शन ए मिस्री सभ्यता, ऑप्शन बी चीनी की सभ्यता, ऑप्शन सी मेसोपोटामिया की सभ्यता या ऑप्शन डी ग्रीक की सभ्यता। तो आपको बता दूं, सिंधु घाटी सभ्यता ऑलमोस्ट सभ्यता के समकालीन है, क्योंकि जिस वक्त सिंधु घाटी सभ्यता था बगल में मेसोपोटामिया सभ्यता भी चल रहा था, मिस्र की सभ्यता भी चल रहा था, चीन की सभ्यता चल रहा था, लेकिन जो ग्रीक की सभ्यता है वो नहीं था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ग्रीक की सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? Option A Surat Godara, option B Banawali, option C Lothal, option D Kalibangan. तो सिंधु घाटी सभ्यता में हमें घोड़े का जो एविडेंस मिला है वो मिला है सूरत गोदरा में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सूरत गोदरा। तो आज के लिए इतना काफ़ी है और बाकी के क्वेश्चन मैं नेक्स्ट पार्ट में अपलोड करूंगा। पहले आप इस पार्ट को देखिए, अगर आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए।